आज हम ऐसे career options के बारे में बात करने वाले जिसका 10 साल पहले की सिने शायद नाम तक नहीं सुना था लेकिन आज को emerge हो के ऐसे आने लगे कि उन जॉब रोल्स को हर को ही पाना चाहता है करियर बज आशो वेर टॉप ग्रोसिंग जॉब्स बात करते सबसे पहले जॉब रोल के बारे में जहां पर कंपनीज लाइक IBM, Coinbase, Walmart और ऐसी कई बड़ी कंपनीज को जिसकी जरुरुत पढ़ने लगी है वह ब्लॉक्चेन इंजीनियर क्योंकि ब्लॉक्चेन इंजीनियर से कंप्लीट पकेज होते हैं Operations, Designing, Development, Analysis, Implementation से लिएक सपोर्ट करना एक Distributed Blockchain ये Network को ये सब ही समाल सकते हैं जिनके अंदर इनके expertise होती है जिनका exactly पता होता है कि Web 3.0 को monetize कैसे करना है उससे काम में कैसे लेना है जिससे वह help करते हैं और जादा Businesses को evolve होने है Blockchain technology से उनको मिलवाने में Average salary 9.6 lakhs जिसका lowest है 3 lakhs और highest जाता है 23 lakhs तक और कोई international company जैसे की Walmart अगर आपको hire करती है तो आप अपनी salary 24 lakhs पर येर से तो उपर ही समझो Also इसमें से काफी job roles के बारे में मैंने एक detailed video अगर आपको वो देखने है तो आप जाकर अभी चैनल पर देख सकते है और अगर इन वैसे किसी के बारे में नहीं बना हुआ है तो आप मुझे comment में बताइए और इसके उपर वीडियो जल्दी ही आजाएगा बात करते है second job role की जो also 10 साल पहले exist नहीं कहता था जो कि है cloud architect cloud architect यार नाम में चुड़ा हुआ है कि cloud based technologies के उपर उनका काम रहता है यह ऐसे IT specialist होते है जिनका काम company के computing strategies को create करना होता है इस strategy के अंदर cloud adoption plan हो सकता है cloud application design हो सकता है as well as इसके अंदर cloud management and monitoring भी आती है जिनका काम होता है वो application को cloud के environment के साथ तच्छे से connect कर पाया उनको smoothly run कर वा पाया most of the companies को cloud technology की जरूद पढ़ने लगी है क्योंकि यह काफी साथा cost effective रहता है अलाक एक खुद का server होना जहां पर आपको उसकी cooling देखनी पड़ेगी सारी wiring देखनी पड़ेगी उसके लिए जगा ढूड़नी पड़ेगी वो server को खरीदना पड़ेगा और उसका storage बढ़ाते रहना पड़ेगा companies यह consider करते है कि वो एक cloud service को खरीदे जहां पर जो data होता है बस उनको वही समाला है वो data ही उन्हें upload करना है और जो कि यह सारी जो जंजट है वो cloud companies समाल लेगी और इसलिए जो cloud architect है उनकी demand इतनी जाद है और salary उनकी शुरू होती है 20 lakhs per year से on average in India जापर जो lowest है वो है 5 lakhs और जो highest है वो जाते है 33 lakhs और also जो भी मैं jobs बता रहा हूं उसके इंदे international possibilities भी काफी जाद है आपको काफी जादा ऐसे chances हो सकती कि आपको abroad जाकर job करने का मौका मिल इसी non-tech job के बारे में जो बहुत आधा आजकल मार्केट में demanding है जिसका नाम है product manager जिनको मैं total innovators और inventors consider करता हूं क्योंकि उनका काम होता है customers की needs को देखते हुए business के objectives को देखते हुए ऐसा product लेकर आना जो company को growth दे पाए customers को satisfy कर पाए इसके अंदर जो इनका skill set होता है वो काफी जादा diverse होता है क्योंकि from the idea from the request जो आपको customer से मिल रही है वहां से लेकर इस product की development से लेकर वहां तक उसे launch करने तक यहां सब जगा इनका हाथ रहता है यह सब पर देख रहे होते हैं इसके अंदर इनको काफी जादा लोगों से बा होते हैं चाहिए वो एक app की company, tech company हो जापर वो एक feature को launch करते हैं जैसे कि YouTube का download button हो गया to the point की वो maggie का एक नया flavor लेकर आ गये है जिसके अंदर है काफी जादा skill set required होता और इनकी salary इसलिए शुरू होती है 16.2 lakh per year से ठीक है इसके अंदर सबसे lowest होता है 6 lakhs और highest जाता है 35 lakh तक इसके उपर हमने एक detail video बना रहा है अगर आपको वो देखना है तो आप यहांते click करके अभी उसे देख सकते हैं अब हाँ यह तो हम कह सकते हैं कि आज के टाइम पर जो सबसे ज़्यादा successful companies है वो tech companies है इसलिए जो job roles है वो उसके अंदर भी जो सबसे ज़्यादा demand है वो evolution की है वो evolvement की है इसलिए जो data science हो से काफ़ी साथ value दी जाने लगी है और इसलिए data scientist की भी demand बढ़ती जा रहे है जिदर उनकी specialization होती है analyze करना data और interpretate करना data को ताकि उससे company better decisions ले पाए और जाधा अपने operations के इंदर successful हो पाए data scientist को company के large data sets को analyze करना पड़ता है trends को उसके इंदर पड़ता है अगर कोई follow up कर रहे हैं तो साथी मैं उनको नए तरीके डूंडने पड़ते data organize करने के लिए collect करने के लिए उसको अच्छे से store करने के लिए काफी जादा tech savvy job AI इसके अंदर आपको AI engineers machine learning engineer DevOps के साथ मैं आपको काम करना पड़ता है और इसलिए इसके अंदर आपक topic के ओपर एक fully detailed video बना रहा है आप यहां पर उसे क्लिक कर और अभी उससे जाकर देख सकते हैं अगर आपको data science के इंटरस्ट है तो बात करते फाइनल जॉब डोल के बारे में जो की होती है SDE यानि कि software development engineer क्योंकि आज की ताइम पर सब कुछ digital होता जा रहा है जो start-ups आजकल बूम कर रहे हैं आप देख रहे हैं कैसे अलग अलग software developers होते हैं और फुल-stack software developer भी होता है जो इन दोनों के बार में काफी अच्छा जानता है और इसके अलावा भी उसको काफी दार नौलेज होते हैं maintenance के बारे में API के बारे में जिसके ओपर हमने एक डिटेल वीडियो बना रहे हैं और फुल-stack software developer आप यहां पर क्लिक करके देख सकते हैं और इंडिया के अंदर जो इनकी placement होते हैं वह उठाते हैं यहां पर Amazon Microsoft Google जैसे लोग हैं मगर इंडियान स्टार्टप्स पीस के अंदर कम नहीं है इसके अधर इनके कई लेवल्स भी होते हैं यहां पर इनके सालरी भी बढ़ती है ऐसे एंड पॉसिबिलिटीस वर अबराड हमेशा रहती है जहां पर इनकी सालरी के अगर हम बात करें तो इसका आवरेज है अराउंड एट लाक्स पर यर मिनिममम ज्यादा है और माक्सिमम होता है एटीन लाक्स तरक मैंने काफी लोगों को देखा है जोनों ने इससे भी अच्छे पैकेजिस को पाया है तो अगर आप हसल करते हैं तो सब कुछ पॉसिबल होते हैं यार इसी नोट पर खतम करते हैं इस वीडियो को आपको यह वीडियो पसंद आया होगा इसके लाब आगर मैं किसी और इसे से पर जॉब रोल के बारे में बात करना पूल कैंजिस के बार में Jewel चाहते है अप चाहते की विडियो ओ च्रूं